Hello guys, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Basic Accounting Terms के बारे में, जो कि क्लास 11th के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है जानना, और ये जनरल भी हमें जानना ही चाहिए। इससे हमें बहुत सारी चीज़ें और भी समझ में आती हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं कि हम इस वीडियो में क्या-क्या बेसिक टर्म्स पढ़ेंगे। Basic terms as per CBSE syllabus 2021। इसमें हम पढ़ेंगे बिजनेस ट्रांजैक्शन क्या होती है, कैपिटल, ड्राइंग, इसके अलावा liabilities, non current liability, current liability दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे। Assets, non current assets, current assets, fix assets, tangible, intangible, सारी एसेट्स के बारे में बात की जाएगी। एक्सपेंडिचर, कैपिटल और revenue, expenses, income, profit, gain, loss, purchase, sales, goods, stock, debtor, creditor, voucher. इसके अलावा डिस्काउंट, दोनों टाइप का, ट्रेड डिस्काउंट हो या कैश डिस्काउंट हो, दोनों टाइप के डिस्काउंट को हम इसमें पढ़ेंगे। और कुछ और अदर टर्म्स भी पढ़ेंगे जो सीबीएसई ने सिलेबस में तो मेंशन नहीं किए, बट इनको समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। वो है Bad Debt, प्रोप्राइटर और Depreciation. तो चलिए इसको शुरू कर देते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि बिजनेस ट्रांजैक्शन क्या होती है। So business transaction, business transaction means a financial transaction or event entered into by two parties and is recorded in the books of accounts. It is a financial event expressed in terms of money which brings a change in the financial position of an enterprise. इसको समझ लेते हैं। बिजनेस ट्रांजैक्शन क्या है। बिजनेस ट्रांजैक्शन वो ट्रांजैक्शन या वो इवेंट है जिसमें दो पार्टी, एक खरीदने वाला और एक बेचने वाला, एक सर्विस लेने वाला तो एक सर्विस देने वाला, दो पार्टी कम से कम इन्वॉल्व होती है। ओके, और इसको हमें क्या करना होता है, यानी ये ट्रांजैक्शन ऐसी होती है जिसको हम मनी में मेजर कर सकते हैं। मनी में मेजर करेंगे, एक खरीदने वाला होगा, एक बेचने वाला होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि जो खरीदेगा उसकी फाइनेंशियल पोजीशन में कुछ ना कुछ चेंज आएगा, जो बेचेगा उसकी भी फाइनेंशियल पोजीशन में कुछ ना कुछ चेंज आएगा। सो इससे फाइनेंशियल पोजीशन में चेंज आना चाहिए किसकी, एंटरप्राइजेस की। और देख लेते हैं इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं। चलिए कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में देख लेते हैं। Number one, it is concerned with money और money is worth of goods और सर्विसेज। इसका संबंध किससे है? इसका संबंध है पैसे से। इसका मतलब क्या हुआ, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, बिजनेस ट्रांजैक्शन वही मानी जाएगी जो मनी के लिए की जा रही हो। Number two, it arises out of the transfer और एक्सचेंज ऑफ गुड्स। भाई फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, बिजनेस ट्रांजैक्शन तभी अराइज होनी मानी जाती है जब क्या हुआ हो, गुड्स या सर्विसेज का एक्सचेंज हुआ हो। यानी या तो हमारे पास गुड्स आ रही हो या फिर हमारे पास, यानी हम किसी सर्विस का यूज कर रहे हो, ठीक है, या हम सर्विस दे रहे हो या हम गुड्स को सेल कर रहे हो। Next is it brings about a change in the financial position. इससे या तो एसेट्स हमारी बढ़ जाए या लायबिलिटी हमारी घट जाए, यानी कुछ ना कुछ चेंज हमारी फाइनेंशियल पोजीशन में आना चाहिए। इसके अलावा it has an effect on the accounting equation. अब Accounting इक्वेशन क्या होती है? Accounting इक्वेशन होती है कि भाई बिजनेस में जितने भी एसेट्स आएंगी वो या तो मालिक अपनी कैपिटल से लाएगा या फिर वो दूसरे से उधार लेकर के बिजनेस में लगाएगा, यानी कैपिटल और लायबिलिटी दोनों का टोटल एसेट्स के बराबर होता है। इसको बोलते हैं क्या? Accounting equation. सो जो हमारी बिजनेस ट्रांजैक्शन है उसका इफेक्ट Accounting इक्वेशन पर पड़ना चाहिए, पड़ता ही है उस, उसके ऊपर, क्योंकि कुछ आएगा तो कुछ जाएगा भी। ठीक है जी, इसका मतलब क्या हुआ कि इसका डुअल एस्पेक्ट होता है, इसका डुअल इफेक्ट होता है, इसकी दो साइड होती है, या तो हम कुछ रिसीव करेंगे या कुछ हम देंगे। सिंपल सी बात है, कुछ अगर, कुछ अगर सामान आप लोगे तो आपको कुछ ना कुछ देना पड़ेगा या फिर आपको फ्यूचर में वो अमाउंट पे करना पड़ेगा। इसका मतलब क्या हुआ, इसका ड्यूअल एस्पेक्ट है, दो साइड है, यदि आप कुछ रिसीव करोगे तो आपको कुछ देना भी पड़ेगा। यानी इसमें दो टर्म्स हमें और देखने हैं, वो है डेबिट और क्रेडिट। इसके लिए एक अलग चैप्टर पढ़ेंगे हम। तो यहाँ पर सिर्फ इतना जान लेते हैं कि इसके क्या होते हैं, दो साइड होती है, एक रिसीव करने वाली और एक देने वाली। सो, ये हुई क्या हमारी बिजनेस ट्रांजैक्शन। फिर से देख लेते हैं बिजनेस ट्रांजैक्शन क्या है। एक ऐसा इवेंट, एक ऐसी ट्रांजैक्शन जिसमें दो पार्टी होती है और उनमें गुड्स और सर्विसेज का एक्सचेंज होता है और ये मनी के टर्म्स में मेजरेबल होनी चाहिए। नेक्स्ट देख लेते हैं हम point number two. Point number two है अपना कैपिटल। कैपिटल क्या होती है? Capital is that amount which is invested by the proprietor to start the business. और हम कह सकते हैं कि भाई कैपिटल वो अमाउंट होता है जो कि बिजनेस के मालिक के द्वारा बिजनेस में लगाया जाता है, चाहे वो एसेट्स की फॉर्म में लगाया जा रहा हो, चाहे वो कैश की फॉर्म में लगाया जा रहा हो, चाहे वो चेक के थ्रू बैंक से पैसा निकाल करके लगाया जा रहा हो, यानी कुछ भी अमाउंट जो बिजनेस में इन्वेस्ट किया जा रहा है मालिक के द्वारा बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए, उसी को क्या बोलते हैं हम? कैपिटल बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा है जो हमें समझना है terms, that terms is drawing. Drawing का मतलब क्या होता है? Drawing is that amount और goods which is withdrawn by the proprietor for his personal use. That means, that means business में बिजनेस का मालिक जो भी चीज विड्रॉ कर लेता है, देखिए बिजनेस को हम अलग मानते हैं और उसके मालिक को हम अलग मानते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि भाई बिजनेस में से मालिक अगर कुछ भी अपने पर्सनल काम के लिए निकालेगा तो वही क्या कहलाएगा, ड्राइंग। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए एक बिजनेसमैन ने, एक पर्सन ने ग्रोसरी का बिजनेस किया, उसने काजू बादाम बेचने का बिजनेस किया और उसमें से वो कुछ काजू बादाम निकाल करके खुद खा जाता है, तो उसने क्या किया, उसने गुड्स विड्रॉ कर ली, उसने अपने बिजनेस में से गुड्स विड्रॉ कर ली अपने पर्सनल यूज के लिए, तो क्या बोलेंगे इसको हम, ड्राइंग बोलेंगे। एक और इसका एग्जांपल देख लेते हैं। मान लेते हैं जो बिजनेसमैन था जिसने बिजनेस स्टार्ट किया हुआ था, बिजनेस में कैपिटल लगाई थी, उसकी शादी हो रही है, उसने अपने बिजनेस में से कुछ पैसे निकाल करके अपनी वाइफ को गहने, ऑर्नामेंट, गोल्ड ज्वेलरी गिफ्ट कर दी, तो वाइफ उसकी है, उसके बिजनेस की नहीं है। तो क्या मानेंगे इसको कि भाई बिजनेसमैन ने अपने पर्सनल यूज के लिए बिजनेस में से पैसा निकाल लिया है, इसको भी क्या बोलेंगे हम, ड्राइंग। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं लायबिलिटी। लायबिलिटी क्या होती है? लायबिलिटी हम कह सकते हैं ये कर्जा है बिजनेस के ऊपर, क्योंकि बिजनेस अलग है और उसका मालिक अलग है। अच्छा, यहाँ पर हमें समझना है कि भाई बिजनेस जो होता है, बिजनेस के ऊपर जो भी कर्जा, मान लीजिए आपने किसी से कुछ सामान उधार ले लिया, सामान उधार ले लिया तो क्या पैसे दोगे नहीं उसको? देने पड़ेंगे, यानी ये बिजनेस के ऊपर क्या है, कर्जा है। So liability means amount owed by the business. Business में जो भी पैसा उधार लिया या जो भी सामान उधार लिया उसका पैसा उसको पे करना पड़ेगा, तो वही क्या होता है उसके लिए लायबिलिटी होता है। सो, जो लायबिलिटी है ये दो तरीके की हो सकती है। भाई मान लीजिए आपने किसी से पैसा उधार लिया और आपने उसको बोला भाई मैं पाँच साल बाद पैसा आपको वापस दूंगा, या आपने बैंक से लोन ले लिया पंद्रह साल के लिए, तो ये एक ऐसी लायबिलिटी है जो आपको एक साल के बाद पे करनी है। यानी जो आपका Accounting पीरियड है, मान लीजिए अप्रैल से लेकर के और मार्च, आप कह रहे हो भाई मार्च के मैं छः महीने, सॉरी छः साल बाद या फिर बारह साल बाद, दस साल बाद आपको पे करूंगा, यानी Accounting पीरियड के एक साल के बाद अगर आप लायबिलिटी को पे करोगे तो ऐसी लायबिलिटी कहलाएगी नॉन करंट लायबिलिटी। तो फिर ऐसी लायबिलिटी जो आप पे करना चाहते हो within a period of twelve months, यानी एक साल के अंदर अंदर अपने Accounting पीरियड में ही आप अपनी लायबिलिटी को पे करना चाहते हो या पे कर दोगे, तो ऐसी लायबिलिटी कहलाएगी करंट लायबिलिटी। तो सिंपल लायबिलिटी क्या है, बिजनेस के ऊपर कर्जा। अगर ये कर्जा आप जल्दी चुका दोगे, एक साल के अंदर चुका दोगे, तो ये क्या कहलाएगा, करंट एसेट। और अगर एक साल के बाद आप पे करोगे तो ये कहलाएगा नॉन करंट लायबिलिटी। ठीक है जी। अब, अब इस लायबिलिटी के बाद हम देखते हैं अपना अगला term, that is asset. Asset क्या होती है? Assets are the properties owned by the entity और एंटरप्राइज। देखिए बिजनेस में मालिक, मालिक ने जो भी पैसा लगाया उसके थ्रू एसेट जनरेट हो गई, यानी कुछ प्रॉपर्टी। बिजनेस को अलग माना जाता है, उसके मालिक को अलग माना जाता है। तो बिजनेस के अंदर जितने भी प्रॉपर्टी एग्जिस्ट है उसी को क्या बोलते हैं हम? बिजनेस की assets. So assets are the properties. Assets क्या हैं? प्रॉपर्टी हैं। किसकी प्रॉपर्टी है? बिजनेस की प्रॉपर्टी है। ठीक है जी। सो ये जो बिजनेस की प्रॉपर्टी होती है इस, इसी को क्या बोलते हैं हम? एसेट्स बोलते हैं। एसेट्स को भी हम दो पार्ट में क्लासिफाई कर सकते हैं। दो पार्ट में, तीन पार्ट में हम इसको क्या कर सकते हैं? क्लासिफाई कर सकते हैं। पहला है नॉन करंट। जैसे हमने लायबिलिटी में अभी डिस्कस किया कि ऐसी, ऐसी लायबिलिटी जो एक साल में पे करनी है और ऐसी लायबिलिटी जो एक, एक साल के बाद पे करनी है। ऐसे ही एसेट्स, एसेट्स क्या है? ऐसी चीजें, ऐसी प्रॉपर्टी जो बिजनेसमैन अपने पास रखना चाहता है पैसा कमाने के लिए या लॉन्ग टर्म के लिए। अब इसको हम इस बेसिस पर क्या कर सकते हैं, तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पहली है क्या? Non Current assets. तो Non Current assets कौन सी एसेट्स होती हैं? Non current assets are those assets which are held by an entity और enterprise not with the purpose to resale but are held either as investment और to facilitate business operation. Example of non current asset is fix assets. चलो आपको इसको सिंपल लैंग्वेज में समझा देते हैं। देखिए जी, एसेट्स क्या है? एसेट्स बेसिकली है कि एक, चलिए गो, एक ग्रोसरी शॉप का हम लोग एग्जांपल ले लेते हैं। ग्रोसरी शॉप में जितना भी आइटम रखा जाता है वो किस लिए रखा जाता है? सेल करने के लिए। लेकिन सोचिए जो तराजू जिस पर वो सामान को रख करके बेचता है, वो तराजू को भी वो बेच डालेगा क्या? नहीं, उस तराजू को तो वो नहीं बेचेगा। वो जो काउंटर जिस पर वो सामान रखता है, क्या उस काउंटर को वो बेच देगा क्या? नहीं, उसको भी नहीं बेचेगा। तो ऐसी एसेट्स क्या है हमारे लिए? Non Current asset, जिनको बेचने का उसका कोई पर्पज नहीं होता, वो उनको अपने पास एज इन्वेस्टमेंट रखना चाहता है। फॉर एग्जाम्पल बिल्डिंग, बिल्डिंग को क्या वो बेच देगा अपनी बिल्डिंग को जिसके अंदर वो बिजनेस कर रहा है? नहीं। तो ऐसे एसेट्स हमारे कहलाती हैं Non Current assets. इनको हम फिक्स एसेट्स भी बोलते हैं। अभी जो फिक्स एसेट्स हैं, इन फिक्स एसेट्स को भी दो पार्ट में क्लासिफाई किया जा सकता है। पहली है क्या? Tangible assets. टेंजिबल इसकी हिंदी होती है मूर्त, मतलब जिसकी कोई मूर्त हो, मतलब जिसकी फिजिकल एग्जिस्टेंस हमें देखने को मिलती है। फॉर एग्जांपल आपके बिजनेस में, आपके बिजनेस के पास लैंड हो सकती है, बिल्डिंग हो सकती है, मशीनरी हो सकती है। ये क्या है आपकी टेंजिबल एसेट्स है। फिक्स एसेट्स तो है ही है, साथ में इनकी कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस भी है। तो ऐसी एसेट्स को ऐसी Non Current assets को क्या बोलेंगे हम? Tangible assets, tangible fix assets. But ऐसी एसेट्स जिनकी कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस होती ही नहीं है, फॉर एग्जांपल कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर, इसकी कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं हो, नहीं होती। गुडविल, गुडविल सिर्फ हम महसूस कर सकते हैं कि भाई कोई कितना फेमस है, ठीक है, ये भी हमें दिखाई नहीं देती। सो ऐसे एसेट्स जिनकी फिजिकल एग्जिस्टेंस होती है, ऐसे एसेट्स क्या कहलाएंगी? फिजिकल टेंजिबल एसेट्स। और ऐसी एसेट्स जिनकी फिजिकल एग्जिस्टेंस होती नहीं है उनको क्या बोलेंगे हम? Intangible fixed assets. Okay, next है हमारा, नेक्स्ट है जी हमारा, so next is Current assets. Current assets कौन सी होती है? ऐसी एसेट्स जो ऑर्गेनाइजेशन अपने पास सिर्फ 12 महीने या उससे कम पीरियड के लिए ही रखती है, यानी शॉर्ट पीरियड के लिए रखती है, एक साल के लिए रखती है। और we can say current assets are those assets which are held by entity और enterprise with the purpose of converting them into cash. इसको हम सिंपल लैंग्वेज में ये भी कहते हैं कि भाई ऐसी एसेट्स जिसको हम एक साल के अंदर अंदर ही कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं, ऐसे एसेट्स को हम बोलते हैं Current assets. For example bank, bank में जितना भी पैसा है आप उसको तुरंत बैंक से इन कैश करा सकते हो। स्टॉक, आपका स्टॉक है, आप उसको बेच सकते हो, बेच करके उसको कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। डेटर आपके ग्राहक आपके, आप उनसे कभी भी पैसा ले सकते हो, एक साल के अंदर अंदर तो सब पैसा दे ही देते हैं। सो ऐसी एसेट्स जो एक साल के अंदर कैश में कन्वर्ट की जा सकती है क्या कहलाएगी? Current assets, यानी जिसको हम एक साल के अंदर अंदर बेच देते हैं। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारी एसेट्स है फिक्टिशियस एसेट्स। देखिए फिक्टिशियस एसेट्स नाम से इसके क्लियर हैं, ये झूठी एसेट्स हैं, दिखावा करने वाली एसेट्स हैं, ये बेसिकली एसेट्स होती ही नहीं है, लेकिन इनको हम एसेट्स मान लेते हैं। So fictitious assets are those assets which are neither tangible nor intangible, यानी ये ना तो टेंजिबल एसेट्स हैं ना ये इंटेंजिबल एसेट्स हैं। They are loss, ये क्या है? लॉस है, जिनको हम खत्म करते हैं, एक साल के अंदर अंदर इनको हम खत्म कर देते हैं। लेकिन क्योंकि इनके ऊपर हमारा बहुत सारा पैसा खर्च होता है इसलिए इनको एसेट्स मान लिया जाता है, बट ये रियल में क्या है? ये रियल में होते हैं लॉस, ठीक है, जिनको हम एक साल के अंदर अंदर खत्म कर देंगे। तो ऐसी एसेट्स जो बेसिकली एसेट्स है ही नहीं, लॉन्ग, अ, ऐसे एसेट्स जो बेसिकली एसेट्स है ही नहीं, बल्कि क्या है, एक टाइप का लॉस है जिसे एक साल के अंदर अंदर या एक साल के बाद खत्म कर दिया जाएगा। नॉर्मली जो फिक्टिशियस एसेट होती हैं उनको एक साल के अंदर हम खत्म करते नहीं है, बल्कि एक साल से ज़्यादा टाइम तक उनको रखा जाता है, बैलेंस शीट में शो किया जाता है और उसके बाद उनको राइट ऑफ धीरे-धीरे कर दिया जाता है। हाँ, ऐसा भी हो सकता है कि आपकी कोई एसेट्स थी, आप उसको ख़त्म करते जा रहे थे, थोड़ी सी उसकी वैल्यू बची है, वो इस साल में ख़त्म हो जाएगी, लेकिन बेसिकली इनका जो फ़ायदा होता है हमें एक से ज़्यादा साल के लिए होता है, इसलिए हम इसको एक से ज़्यादा Accounting ईयर में ख़त्म कर देते हैं। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट जो हमारा टर्म है वो है एक्सपेंडिचर। एक्सपेंडिचर क्या होता है? Expenditure is the amount spent for acquiring assets, goods और सर्विसेज। यानी कोई भी पैसा जो आप खर्च कर रहे हैं, कोई भी अमाउंट जो आप खर्च कर रहे हैं एक्वायर करने के लिए, क्या एसेट्स, गुड्स और सर्विसेज, यानी किसी सामान को लेने के लिए पैसा खर्च कर रहे हैं, किसी सर्विस के लिए कोई पैसा खर्च कर रहे हैं, या किसी एसेट्स को खरीदने के लिए कोई पैसा आप खर्च कर रहे हैं, तो उसी को क्या बोलते हैं हम? एक्सपेंडिचर बोलते हैं। एक्सपेंडिचर को भी हम तीन पार्ट में क्लासिफाई कर सकते हैं। पहला होता है Capital Expenditure. अब ये Capital Expenditure क्या है? Capital Expenditure is an expenditure incurred to acquire assets और improving the existing assets which will increase the earning capacity of the business. For example, purchase of machinery. अरे भाई, आपने पैसा खर्च तो किया है, लेकिन पैसा खर्च किस लिए किया है? पैसा खर्च आपने किया बिल्डिंग को खरीदने के लिए, पैसा खर्च आपने किया मशीनरी के ऊपर। इससे क्या होगा? इससे आपको फ्यूचर में फायदा होगा, यानी आपकी अर्निंग कैपेसिटी बढ़ेगी। ठीक है जी, आपने मशीन खरीद ली, मशीन खरीदने से क्या होगा? आप प्रोडक्शन करोगे, बेचोगे। ओके, तो यानी आपने क्या किया, आपने एक ऐसे एसेट्स एक्वायर कर ली, आपने बिल्डिंग खरीद ली, बिल्डिंग खरीद के आप क्या करोगे, आपका किराया बचेगा। यानी ये दोनों ऐसे एसेट्स हैं जो बिजनेस की अर्निंग कैपेसिटी को इंक्रीज कर रही है। सो ऐसी एसेट्स, ऐसा एक्सपेंडिचर जो आप इनकर कर, कर रहे हो, किस चीज के ऊपर कर रहे हो, किसी एसेट्स को खरीदने के लिए, लॉन्ग टर्म के किसी एसेट्स को खरीदने के लिए, जिससे आपकी ऑर्गेनाइजेशन की अर्निंग कैपेसिटी इंक्रीज हो जाएगी। तो ऐसे, ऐसे एक्सपेंडिचर को हम बोलते हैं क्या? Capital Expenditure. Next is revenue expenditure. Revenue expenditure क्या होता है? Revenue expenditure is the expenditure incurred, the benefit of which is consumed within the accounting period. It has direct relationship with revenue within the accounting period. देखिए, आपने अपने यहाँ कोई एम्प्लॉय रखा, कोई मजदूर रखा, और उस मजदूर को आप मजदूरी दे रहे हो। अब मजदूर आपके लिए क्या करेगा? प्रोडक्शन करेगा, यानी वो आपको पैसा कमा के देगा, इसीलिए आप उसके ऊपर पैसा खर्च कर रहे हो, इसीलिए आप उसको क्या दे रहे हो, मजदूरी दे रहे हो।
आपने इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर पैसा खर्च किया, आपकी बड़ी फैक्ट्री है, उस फैक्ट्री में मशीन चलाने के लिए आपने पावर के ऊपर पैसा खर्च किया, इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर पैसा खर्च किया, तो इससे क्या होगा, प्रोडक्शन होगा, प्रोडक्शन होगा और आपके लिए इसी साल में रेवेन्यू जनरेट हो जाएगा। सो, ऐसा खर्चा जो डायरेक्टली रिलेटेड है किससे, आपके रेवेन्यू से, आपकी इनकम से। सो, ऐसा खर्चा जिससे आपको एक साल के अंदर ही बेनिफिट हो जाता है, ऐसे खर्चों को हम बोलते हैं revenue expenditure. Next is deferred revenue expenditure. Deferred revenue expenditure is a revenue expenditure in nature. देखिए ये क्या है, ये एक ऐसा खर्चा है जिसका नेचर तो रेवेन्यू का है। फॉर एग्जाम्पल आपने एडवर्टीजमेंट के ऊपर पैसा खर्च किया और उस एडवर्टीजमेंट से आपको बेनिफिट एक साल के अंदर अंदर ही हो गया, तो, तो ये क्या है भाई, तो, तो ये हमारा हो गया क्या, revenue expenditure. लेकिन कुछ ऑर्गेनाइजेशन एडवर्टीजमेंट का खर्चा लार्ज स्केल पर करते हैं, करोड़ों रुपए एडवर्टीजमेंट पे लगा देते हैं, तो उससे उन्हें बेनिफिट एक साल में नहीं होता, यानी एक साल में तो हो ही रहा है, उसका बेनिफिट उन्हें अगले कई वर्षों तक होता है। तो ऐसा खर्चा, ऐसा खर्चा जिसका नेचर तो रेवेन्यू का है, लेकिन इसको हम ये मानते हैं कि भैया हमें अगले कई वर्षों तक फायदा पहुंचाएगा, तो हम इसको एक एसेट्स मान लेते हैं और इसको अगले कई Accounting ईयर में धीरे-धीरे खत्म कर देते हैं। सो ऐसे खर्चे को हम क्या बोलते हैं, डेफर्ड revenue expenditure. देखिए revenue expenditure in nature है ये, बट इसको डेफर्ड कर दिया गया डिफरेंट Accounting पीरियड के लिए, more than one Accounting period के लिए, इसीलिए क्या नाम दिया गया इसको, डेफर्ड revenue expenditure. क्यों? क्योंकि इसका फायदा हमें अगले कई वर्षों तक होगा। देखिए हमने इससे पहले एसेट्स की बात की थी, fictitious assets, deferred revenue expenditure ही बेसिकली क्या होते हैं, फिक्टिशियस एसेट्स होते हैं। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट टर्म है हमारा एक्सपेंस। एक्सपेंस क्या होता है? एक्सपेंस वो खर्चा है, वो कॉस्ट है जो आप कर रहे हो और आपको रेवेन्यू जनरेट हो रहा है। बेसिकली जो revenue expenditure की हमने बात की थी उन्हीं को क्या कहते हैं हम, एक्सपेंस कहते हैं। फॉर एग्जांपल सैलरी, रेंट, ये क्या है आपके एक्सपेंसेस हैं, इन पर आप पैसा खर्च कर रहे हो और रेवेन्यू जनरेट हो रही है। Next is income. Income क्या है? Income the, income is the profit earned during the Accounting period. एक Accounting पीरियड के दौरान आपने जितना भी प्रॉफिट अर्न किया है वही क्या है आपकी इनकम है। और we can say it is the difference between revenue and expenses. Revenue क्या था, सामान बेच करके आपके पास जो इनकम आ रही है, जो रेवेन्यू आ रहा है, वो रेवेन्यू है। देखिए आपने सेल की, सेल करने से गुड्स की सेल की, आपके पास कुछ पैसा आ गया, रेवेन्यू है। और आपने उस सेल, सेल को करने के लिए, उस प्रोडक्शन को करने के लिए जो पैसा खर्च किया वो क्या है आपका एक्सपेंसेस। तो आपने कितना प्रॉफिट कमाया, कितनी इनकम आपको हुई, आपने 1 लाख रुपया परचेज पर लगाया और अपने सामान को आपने बेच दिया 1,20,000 में, तो दोनों का डिफरेंस क्या है, 20,000। 20,000 ही क्या हो गया, आपकी इनकम हो गई। ओके, नेक्स्ट है हमारा profit. Profit means income. Profit means income earned by the business from its operating activities. देखिए ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी। आप मशीनों का काम कर रहे हैं, मशीन बचा, बना के आप बेचते हैं, तो वो क्या है आपके लिए, आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी। आप कार बना के बेच रहे हैं, आपकी कार की कंपनी है, तो कार को ब-, बना करके बेचना ही क्या है आपके लिए ऑपरेटिंग एक्टिविटी। आप ग्रोसरी का बिजनेस कर रहे हैं तो ग्रोसरी आइटम्स को खरीदना बेचना आपके लिए क्या है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी। तो जिस एक्टिविटी में आप काम कर रहे हैं उसी एक्टिविटी से अगर आपको कोई इनकम जनरेट होती है तो उसी को हम क्या बोलते हैं, प्रॉफिट बोलते हैं। अब प्रॉफिट को भी हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, एक को हम बोलते हैं ग्रॉस प्रॉफिट और दूसरे को हम बोलते हैं नेट प्रॉफिट। देखिए आपने 1 लाख का सामान बेचा, 80,000 आपका खर्चा आया मोटा मोटा, तो आपको टोटल प्रॉफिट कितना हुआ, 20,000। ये है आपका क्या, ग्रॉस प्रॉफिट। क्या बोलेंगे हम इसको, ये है हमारे बिजनेस का ग्रॉस प्रॉफिट। लेकिन रियल में क्या आपको इतना पैसा बचा? नहीं, उसमें से आपने कुछ इलेक्ट्रिसिटी में पे कर दिया, कुछ जो सफाई वाला था उसको मजदूरी दे दी। तो मान लीजिए ये सारे छोटे मोटे खर्चे घटाने के बाद आपके पास नेट 5,000 रुपए ही बचे आपके बिजनेस के पास, तो उसी को क्या बोलेंगे हम, नेट प्रॉफिट। ओके, अब, अब देख लेते हैं गेन। देखिए गेन को हम कई बार प्रॉफिट समझ लेते हैं, लेकिन गेन और प्रॉफिट में डिफरेंस होता है। प्रॉफिट क्या है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी से आपको जो इनकम हुई है वो प्रॉफिट है। बट गेन क्या है, gain is the increase in owners equity, यानी मालिक ने जो पैसा बिजनेस में लगाया है उसमें होने वाली वृद्धि ही क्या है, गेन है। ठीक है, लेकिन ये आपको डे टू डे अर्निंग से नहीं हुआ, ठीक है जी, फ्रॉम इट्स रेगुलर और नॉन रिकरिंग नेचर से आपको नहीं हुआ ये। मतलब क्या हुआ इसका समझ लेते हैं भाई। आपका ग्रोसरी आइटम्स को खरीदने बेचने का काम था, तो वो क्या था, आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी, उससे जो आपको इनकम हो रही है वो तो क्या है, प्रॉफिट। लेकिन आपके यहाँ जो पुराना काउंटर रखा था, आपके यहाँ जो पुरानी टेबल रखी थी जिस पर सामान रखा हुआ था, आपने उसको बेच दिया, उससे, उसे बेचने से अगर आपको कुछ प्रॉफिट हो जाता है तो वो क्या है, गेन। क्यों? क्योंकि वो आपकी रेगुलर एक्टिविटी नहीं है। अरे बिजनेस ने कुछ पैसा लॉन्ग टर्म के लिए रखा हुआ, तो कुछ शेयर ले रखे थे लॉन्ग टर्म के, उनको बेच दिया, उससे उसको कुछ गेन हो गया।
अब क्या उसका ये नॉर्मल बिजनेस था? नहीं, उसका नॉर्मल बिजनेस तो ऑपरेटिंग एक्टिविटी था। तो अगर उसकी जो नॉन रेगुलर जो काम है उसका या नॉन रिकरिंग नेचर की जो एक्टिविटी वो कर रहा है, अगर उससे उसको कुछ प्रॉफिट होता है तो उस प्रॉफिट को क्या बोलते हैं हम? गेन बोलते हैं। और सिंपल सी बात है, इससे क्या होता है, इससे जो हमारा बिजनेस होता है उसकी, हमारे बिजनेसमैन की इक्विटी यानी कैपिटल बढ़ जाती है। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है लॉस। लॉस क्या है भाई? Excess of expenses of a period over its revenue. देखिए सिंपल सी बात है, अगर रेवेन्यू ज्यादा है, खर्चे कम हैं तो तो प्रॉफिट है, but if expenses is more than the revenue then this situation is called loss, और इससे मालिक की कैपिटल घटेगी यानी ऑनर इक्विटी से घट जाएगी। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है परचेजेस। परचेज क्या है भाई? परचेज एक ऐसा टर्म है जो कि हम यूज करते हैं अपने बिजनेस में। मान लीजिए आपने कुछ प्रोडक्शन करना है, अब प्रोडक्शन करने के लिए आपको गुड्स चाहिए, आपको रॉ मटेरियल चाहिए, तो जब रॉ मटेरियल आप खरीद करके लेके आ रहे हो तो उसी को हम क्या बोल देते हैं, परचेज बोल देते हैं। सो ये जो टर्म है, ये जो शब्द है परचेज, ये यूज किया जाता है अकाउंट में किस चीज के लिए, रिकॉर्ड करने के लिए गुड्स, रॉ मटेरियल की परचेज के लिए। यानी जब भी आप सामान खरीदते हो तो उसी को क्या बोल देते हैं हम, परचेज। लेकिन परचेज तभी बोला जाएगा जब आप वो सामान खरीद रहे हो जिसको रिप्रोड्यूस करके आप बेचोगे। ठीक है, आपने एसेट खरीदी तो इसको हम परचेज नहीं मानते, हम बोलते हैं भाई हमने एसेट परचेज की। लेकिन अगर आप गुड्स, गुड्स मतलब वही ऑपरेटिंग एक्टिविटी वाला सामान अगर आप खरीद करके बिजनेस में ला रहे हो जिसका पर्पस क्या है कि बाद में हम उसको रिसेल कर देंगे, तो उसको क्या बोलेंगे हम, उस गुड्स को अगर आप खरीद के लेके आए हो तो उसको क्या कहेंगे, परचेज कहेंगे। Okay, next term is sales. तो सेल्स क्या है भाई? जो सामान आपने बनाया है या जो सामान आप अपने पास रीसेल करने के लिए लेके आ रहे हो, अगर आप उसको मार्केट में बेच देते हो तो उसी को क्या कहा जाता है, उसी को कहा जाता है सेल्स। नेक्स्ट है हमारा गुड्स। गुड्स क्या है? अभी आपको बताया था कि आपकी जो ऑपरेटिंग एक्टिविटी है, ग्रोसरी आइटम का आपका बिजनेस है, तो ग्रोसरी की जितने भी आइटम आपके यहाँ होंगी वो सब क्या कहलाएंगी, वो सब कहलाएंगी goods. So goods are the physical item of trade that are purchase to be sold. मतलब आप उनको खरीदना और बेचना चाहते हो, उनको प्रोड्यूस करना और बेचना चाहते हो। और ये होना क्या चाहिए, आपकी नॉर्मल यानी ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस वाली चीजें होनी चाहिए।
ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है स्टॉक। स्टॉक क्या होता है? Goods lying in the godown. इसका मतलब क्या हुआ कि भाई स्टॉक क्या है? स्टॉक एक ऐसी टेंजिबल एसेट है जो कि एंटरप्राइज जो होती है, जो कि बिजनेस जो होता है, वो क्या करना चाहता है, ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में अपने पास रखता है। देखिए उसने मान लीजिए कुछ सामान बनाया, बिजनेसमैन ने कुछ सामान बनाया और बेचने के लिए, लेकिन साल के अंत में कुछ सामान अभी बिना बिका पड़ा हुआ है, तो वही क्या है, स्टॉक है। न केवल वही, भाई आपने रॉ मटेरियल खरीद लिया, रॉ मटेरियल खरीद लिया, अभी उसका पूरा यूज आपने प्रोडक्शन करने के लिए नहीं किया, यानी उसमें से भी कुछ सामान आपके पास बचा हुआ है, तो वो भी क्या है आपके लिए, स्टॉक है। Okay, so stock is a tangible assets, भाई दिखाई देता है, हम इसको छू सकते हैं। So stock is a tangible assets held by an enterprise for the purpose of sale. इसको हम अपने ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में क्या कर देंगे, सेल कर देंगे for the purpose of using it, या फिर इसको यूज कर लेंगे, किसमें यूज कर लेंगे, प्रोडक्शन करने में इसको यूज कर लेंगे। अगर हम बात करते हैं कि स्टॉक हमारे पास साल के शुरू में कितना बचा हुआ है, तो उसको क्या बोलेंगे हम, ओपनिंग स्टॉक। अगर हम ये देखते हैं कि भाई साल के एंड में हमारे पास कितना स्टॉक बचा हुआ है, तो उसको क्या बोलेंगे हम, क्लोजिंग स्टॉक। ओके, स्टॉक या इन्वेंट्री को हम और भी दो टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। स्टॉक देखिए दो नहीं तीन टाइप में इसको डिवाइड किया जा सकता है। अगर सामान बनाया हुआ है आपने, बेचने के लिए आपके पास रेडी रखा हुआ है, लेकिन अभी वो बिका नहीं है, बन के तैयार हो गया लेकिन अभी गोडाउन में है, बिका नहीं है, तो ये क्या कहलाएगा, स्टॉक ऑफ फिनिश्ड गुड्स। आपने कुछ सामान बिजनेस में प्रोडक्शन करने के लिए खरीदा, यानी रॉ मटेरियल आपने खरीदा और उस रॉ मटेरियल का अभी आपने पूरा यूज नहीं किया है, प्रोडक्शन उससे अभी पूरा नहीं हुआ है, यानी रॉ मटेरियल अभी पड़ा हुआ है, तो ऐसे स्टॉक को क्या कहेंगे, स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल। मान लीजिए आप फोन बना के बेचते हैं, आपके पास जो रॉ मटेरियल आया था उस रॉ मटेरियल को आपने पूरा यूज कर लिया, लेकिन अभी फोन फाइनल बन के तैयार नहीं हुआ, तो ऐसे सामान का, ऐसे फोन का आपके पास अगर स्टॉक बचा हुआ है तो उसको क्या बोलेंगे, stock of work in progress. Okay, अब देख लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारा डेटर। देखिए डेटर बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसमें बी साइलेंट है, डेटर इसको बोलते हैं डेटर। डेटर क्या होता है? डेटर बेसिकली वो कस्टमर है आपका जिसको आपने सामान उधार बेचा है। So debtor is a person to whom goods are sold on credit. ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, क्रेडिट। क्रेडिट मतलब उधार। अगर आपने किसी भी ग्राहक को, किसी भी पर्सन को उधार सामान बेच दिया तो उसी को क्या बोलेंगे हम, डेटर बोलेंगे। ओके, अब डेटर जो होता है हमारा वो क्या, वो क्या हुआ, जिसको हमने सामान बेच दिया। ओके, अब देख लेते हैं क्रेडिटर क्या होता है। सो क्रेडिटर इसका बिल्कुल अपोजिट है। Creditor is that person from which goods are purchased on credit. देखिए जिससे सम, जिसको सामान उधार बेचा वो हुआ डेटर, जिससे सामान उधार लिया वो हुआ क्या आपका क्रेडिटर। देखिए डेटर से तो हम पैसा ले लेंगे फ्यूचर में, ये जो डेटर होता है ये हमारे लिए क्या बन जाता है, ये हमारे लिए बन जाता है एसेट। ओके, जबकि क्रेडिटर कौन है, वो बंदा जिससे हमने सामान उधार खरीदा। तो ये पैसे हमें फ्यूचर में देने भी पड़ेंगे ना इसके, तो ये हमारे लिए क्या बन जाएगा फ्यूचर में एक लायबिलिटी। ध्यान रखिएगा ये इंपॉर्टेंट है दोनों के दोनों। डेटर कौन हुआ, वो बंदा जिसको हमने सामान उधार बेचा, और क्रेडिटर कौन हुआ, वो बंदा जिससे हमने सामान उधार खरीदा। डेटर एसेट हुआ और क्रेडिटर लायबिलिटी हुआ। ओके, नेक्स्ट इज वाउचर। भाई आप लोग फीस पे करते हैं तो आपके पास उसका एक एविडेंस होता है ना, फीस रिसिप्ट होती है, वो क्या है, एक एविडेंस है बिजनेस ट्रांजैक्शन का। सो, ऐसे एविडेंस जो किसी बिजनेस ट्रांजैक्शन का एविडेंस बन जाते हैं उन्हीं को क्या कहा जाता है, वाउचर कहा जाता है। फॉर एग्जांपल आपने बैंक में पैसा जमा कराया, उन्होंने आपको कैश रिसिप्ट दे दी, आपने कोई सामान परचेज किया, उन्होंने आपको इनवॉइस या बिल या कैश मेमो दे दी, तो वो क्या है, उस ट्रांजैक्शन का एविडेंस, उसी को क्या बोलते हैं हम, वाउचर बोलते हैं। सो, ये हमारे टर्म्स से। अभी नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है, डिस्काउंट। डिस्काउंट क्या होता है भाई, सिंपल सी बात है, अगर जो गुड्स हैं उनके प्राइस में कोई रिडक्शन हमें मिल जाती है, यानी कोई भी रिडक्शन अगर प्राइस ऑफ गुड्स में होती है तो उसी रिडक्शन को क्या बोलते हैं, डिस्काउंट बोलते हैं। So discount is reduction in the price of goods और from the amount to be paid to a customer by the enterprise. देखिए सिंपल सी बात है, आपको बताते हैं। मान लीजिए आप सामान ज़्यादा खरीदना चाहते हो तो बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन क्या करती हैं, लिखती हैं, आपने टीवी में ऐड भी देखा होगा कि भाई हम 5000 वाली जरी शिफॉन साड़ी मात्र 500 रुपीज़ में बेच रहे हैं। तो ये डिस्काउंट किस लिए दिया जा रहा है, ये, अ, जो रिडक्शन है प्राइस में ये किस लिए की जा रही है, ताकि सामान को ज़्यादा बेचा जा सके, अपने स्टॉक को क्लियर किया जा सके। ऐसे डिस्काउंट को हम बोलते हैं ट्रेड डिस्काउंट। और ये ट्रेड डिस्काउंट हम सभी को देते हैं। कई बार जो सेल लगा दी जाती है price off up to 70%, ये सब क्या है, ट्रेड डिस्काउंट। ये किस लिए दिया जाता है, सो that हमारी जो सेल है वो क्या हो सके, बढ़ सके, कंज्यूमर लार्ज क्वांटिटी को परचेज करे। ओके, तो दूसरे टाइप का डिस्काउंट क्या होता है, दूसरा होता है कैश डिस्काउंट। आपने किसी को सामान उधार बेचा हुआ है, आपने डेटर को आपने 1 लाख रुपए का सामान उधार बेचा हुआ है, अब वो पैसे नहीं दे रहा, हम उसको ये भी बोल सकते हैं कि भाई अगर आप आज पैसे देते हो तो हम 95,000 में ही आपका हिसाब क्लियर कर देंगे। सो डेटर से अर्ली पेमेंट लेने के लिए, अर्ली पैसा लेने के लिए हम क्या करते हैं, उसको एक डिस्काउंट दे देते हैं ताकि वो टाइमली अमाउंट पे कर दे। ऐसे डिस्काउंट को हम क्या बोलते हैं, कैश डिस्काउंट। ओके, तो ये था कैश डिस्काउंट और ट्रेड डिस्काउंट। अब देख लेते हैं Bad Debt. Bad Debt क्या है? देखिए, आपने अपने डेटर को सामान बेचा, आपने क्या किया, अपने डेटर को कुछ सामान उधार बेचा, लेकिन अब डेटर इस पोजीशन में नहीं है कि आपको पैसा दे सके। इसका मतलब क्या हुआ कि ये एक ऐसा अमाउंट है जो बिजनेस ने दिया था, उधार में सामान दिया था, किसको, अपने ग्राहक को, बट अब वो पैसा उससे रिकवर नहीं हो सकता। So it is the amount owed to the business that is written off because it has become irrecoverable, क्योंकि ये क्या हो गया, इरिकवरेबल हो गया। हो सकता है ग्राहक का दिवाला निकल गया हो, या उसके घर में कोई प्रॉब्लम आ गई हो, या हो सकता है वो भाग जाए, भाई हमारे बिजनेस के से की पहुंच से दूर वो भाग जाए, और या वो क्लियरली कह दे मैं पैसा दे ही नहीं सकता, मेरे बस की नहीं है पैसा, जो मर्जी कर लो आप। तो ऐसे पैसा जो आपने उधार दिया हुआ है और अब वो इरिकवर हो, इरिकवरेबल हो गया, तो ऐसे अमाउंट को क्या बोलेंगे हम, Bad Debt. Okay, next is Depreciation. Depreciation क्या होता है? Depreciation is a fall in the value of fix assets और एसेट्स बिकॉज ऑफ यूसेज और विद इफ्लेक्स ऑफ टाइम और ऑब्सोलेशन और एक्सीडेंट। देखिए, आपने मान लीजिए कोई बाइक ली, कोई कार खरीदी, क्या कार की वैल्यू उतनी रहेगी एक साल बाद? जो कार आपने खरीद ली, क्या एक साल बाद उसकी वैल्यू उतनी ही रहेगी? नहीं, उसकी वैल्यू धीरे-धीरे ख़त्म हो जाती है। क्यों ख़त्म हो जाती है? क्योंकि आप उसको यूज़ करते हो, समय बीतता है और समय बीतने के साथ-साथ वो कमोडिटी, वो एसेट आउट ऑफ फैशन हो जाती है, या उसका एक्सीडेंट हो गया, तो ऐसे रीज़न की वजह से एसेट की वैल्यू में कमी आ जाती है। इसी को क्या बोलते हैं हम, Depreciation बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट वर्ड है हमारा प्रोप्राइटर। प्रोप्राइटर क्या होता है? अरे वो बंदा जिसने बिजनेस को स्टार्ट किया। अरे भाई वो person who invested the money to start the business. So proprietor is the person who makes the investment and bear all the risk associated with the business is called proprietor. यानी ऑनर बिजनेस का, जो बिजनेस शुरू करेगा, बिजनेस का सारा रिस्क उठाएगा, प्रॉफिट या लॉस वही कमाएगा, यानी वो बिजनेस के साथ एसोसिएटेड होता है, बिजनेस को शुरू करता है, उसमें पैसा लगाता है, उसी को क्या बोलते हैं हम, ऑनर या फिर प्रोप्राइटर ऑफ द बिजनेस। और the person who invest the money to start the business is called proprietor. So thank you. अगर आपको ये सब चीज़ें समझ में आई हों और सब कुछ अच्छा लगा हो, सो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.